Hello friends, annapurna rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे rasmalai. बिल्कुल ऐसी rasmalai बनाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें, ताकि जो भी नया वीडियो डालूँ आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँचा सकूँ। तो आइए, इसके लिए हमने छः bread के पीस लिए हैं। ऐसे मैं दो दो पीस साथ में कट करने वाली हूँ। इसके हम गोल स्लाइस काट लेंगे। ये देखिए मेरे पास ये ग्लास है तो मैं इससे काट रही हूँ। आप कटोरी या आपके पास कुकीज़ काटने वाला जो आता है उससे कुछ भी लेकर आप ऐसे गोल शेप में काट सकते हो। ये बहुत ही इजीली कट जाती है। ये देखिए ऐसे हमें गिलास रख के ऐसे प्रेस करना है। ये हमारे गोल गोल पीस कट जाते हैं इससे। ये देखिए ऐसे करके एकदम निकल जाता है आराम से। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमें जो बाकी की छः bread, चार bread है उसका भी हम कट कर लेंगे। हमने प्लेट में रख दिया, कितना अच्छा कटिंग हुआ है। ये देखिए इसका भी हम ऐसे ही काट लेंगे। ये देखिए हमने काट लिए छः पीस, दो दो साथ में रखे हमने। अब हम करेंगे रबड़ी की तैयारी, जो हम rasmalai के ऊपर डालते हैं, rasmalai बनाते हैं malai, तो उसकी तैयारी करें। इसके लिए हमने कढ़ाई रख दी गैस पर। एक लीटर हमने दूध लिया है। मैंने बफेलो milk लिया है, भैंस का दूध। आप चाहे गाय का भी ले सकते हो, लेकिन भैंस का दूध होता है वो थोड़ा गाढ़ा ज़्यादा होता है और इसको पकने में थोड़ा टाइम कम लगता है और जल्दी गाढ़ा हो जाता है, इसलिए मैंने बफेलो milk लिया है। ये देखिए इसे हमें फुल फ्लेम में पकाना है जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाए। ये देखिए ये हमारा दूध एक लीटर है तो इसकी क्वांटिटी आधा लीटर इतनी रह जाएगी। उतनी देर तक हमें फुल फ्लेम में पकाना है। उसके बाद हमें गैस स्लो करना है। अभी इसमें हमने थोड़ा सा kesar के धागे डाल दिए हैं ताकि इसका कलर अच्छा आए, और kesar डालने से टेस्ट में भी फ़र्क पड़ता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। अभी हम डाल देंगे बादाम। ये देखिए मैंने बादाम ऐसे पतले पतले स्लाइस काट के रखे हैं इसके। फिर से चलाएंगे थोड़ी देर। हमें गैस पे दूध रखने के बाद लगातार चलाते रहना है, नहीं तो हमारे दूध के ऊपर जो malai आ जाती है तो अच्छा नहीं लगता वो। अभी हम इसमें आधी कटोरी डालें फ्रेश malai, ये घर की फ्रेश malai है। इससे क्या होगा, हमारी जो rasmalai है बहुत ही क्रीमी बनेगी, तो इसलिए हमने malai डाली है।
एक कप से हमने चौथाई कप हमने चीनी डाल दी है। इसी कप से हमें चीनी ज़्यादा नहीं डालनी है क्योंकि हमारी रबड़ी कम है, एक लीटर की है, एक लीटर दूध की है, इसलिए हमें चीनी कम डालनी है। थोड़ा सा हम डालेंगे येलो फूड कलर, रेड अपना पीला कलर जो होता है। इससे क्या होगा, हमारे बिल्कुल हमारे रसमलाई का कलर ऐसा आएगा एकदम मार्केट जैसा। थोड़ा सा हम पिस्ता डाल रहे हैं, हमें बिल्कुल मार्केट जैसी चाहिए तो इसमें आप कलर ज़रूर डालिए थोड़ा सा। बाकी इसमें टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता है कलर से, खाली कलर डालने से ये होता है कि मार्केट जैसी दिखती है हमारी रसमलाई, इसलिए हम लोग कलर डाल रहे हैं, बिल्कुल हलवाई जैसा दिखे। थोड़ा सा हमने डाला elachi powder. Elachi powder हमने इसीलिए डाला है क्योंकि जो हम मार्केट से हलवाई वाली जो रसमलाई लाते हैं उसमें वो लोग इलायची पाउडर डालते हैं, तो बिल्कुल वैसा टेस्ट चाहिए तो हमें ये सब चीज़ें डालनी होती है। ये देखिए, ये हमारी रबड़ी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम थोड़ी देर ही पकाएंगे और अब हम एक से डेढ़ मिनट के लिए और पकाएंगे। ये देखिए हमारी रबड़ी तैयार है, बिल्कुल अच्छे से पक गई है। हमें ऐसी ही चाहिए। गैस को हमने कर दिया बंद, थोड़ा ठंडा होने देंगे। ये देखिए हमारी रबड़ी ठंडी हो गई है। बिल्कुल ऐसी रबड़ी चाहिए हमें, ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं और ज़्यादा पतली भी नहीं। अब जो हमने bread के स्लाइस काट के रखे हैं पीसेस, इसके ऊपर हम डाल देंगे हमारी जो रबड़ी तैयार की है हमने। ये देखिए मैंने डबल पीस लिए हैं, आप चाहो तो सिंगल पीस भी ले सकते हो bread के। ऐसे अगर आप डबल लेते हो तो इस पर रबड़ी ज़्यादा डालना ताकि अंदर तक चले जाए। ये देखिए, तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी रसमलाई। इस पर हमने थोड़ा सा बादाम डाल के गार्नि सॉरी पिस्ता डाल के गार्निश कर दिया है ताकि हमारी डिश ज़्यादा अच्छी दिखे। और देखिए ये कितनी अच्छी लग रही है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप अगर ऐसे बनाकर कोई भी गेस्ट आए आपके घर पे आप दोगे तो कोई नहीं बोल पाएगा आपको क्या ये आपने रसमलाई घर पे बनाई है या मार्केट से लाई हो। इतनी अच्छी टेस्टी बनती है ये घर पे, बहुत ही अच्छी बनती है। आप ज़रूर ट्राई करके और मुझे कमेंट करके बताना कि आपकी डिश कैसी बनी। jai mata di.